आज चर्चा के विशे में समुद्र का प्राक्रम क्यों मनाया जाता है नोसेनिक दिवस अभिवादन स्विकार कीजिए डॉक्टर संतोशकुमार का आज चर्चा कर रहे हैं 4 दिसंबर 1971 को कराची नोसेनिक अड़े पर भारतिय नोसेना के ओप्रेशन ट्राइडन को और साथ ही जानेंगे ओप्रेशन पाइथन को और ओप्रेशन ट्राइडन की काम्याभी का दिन ही जस्ट के रूप में आज नोसेनिक दिवस के रूप में मनाया जा रहा है सभी भरतवाशियों को नोसेनिक दिवस की सुबकाम नाए जानेंगे क्या इतियास की उन जलकियों पर नज़र डालेंगे बारिकी से किस तरीके से नोसेना ने अपने आजादी के बाद किस तरीके से 1965 जो द्वारका में सिब दुबो दिया गया था उसका भी बदला लिया और अपने प्राकरम को स्तापित किया इत्यास की नजरों में चलें तो जो नोसेना है अठारा सो बानवे में इसका नाम रॉयल इंडियन मरीन के नाम से जाना जाता था और सत्रवी सताप्ती की बात करें तो मराठा समराड छटपति सिवाजी ने नोसेना तब वह बॉंबे मरीन के नाम से जानी जाती थी और 1950 में जब पुनरगटन के साथ इसे भारतियन नोसेना नाम दे दिया गया वर्तमान में करीबन 75,000 रिजर्व सेनिक इसमें है और 76,252 सक्रिय सेना सेनिक अपनी सेवाएं दे रहे है आप ले चलता हूँ आपको 50 साल पूरू जहां हमने चर्चा करी थी तीन दिसंबर को पाकिस्तान में शाम साड़े पांच बजे युद्ध का एलान कर दिया और उसी एलान के साथ जहां पाकिस्तान एर बेस आप ये देखें ग्लोरियस डे ये ग्लोरियस डे यानि कि ग्लोरियस एक नाइट थी क्योंकि तीन दिसंबर को जहां पाकिस्तान ने अपनी कर्टूतों को जग जाहिर किया और तातकानिन प्रधान मंत्री ने इसका जबाब देते हुए पूरी तरीके से तीनों सेनाओं ने मुस्तेदी के साथ ठाना कि वह किस छेतर पर अपना जबाबी कारवाई देते हुए पाकिस्तान को डटे रख सकती है जहां भारतिय सेना पच्छमी कमान पूर्वी कमान पर मुस्तेद थी उसी तरीके से नो सेना अरब सागर और पूर्व में बंगाल के खाड़ी पर पूरी तरीके से मुस्तेद थी और उसी के तहट किस तरीके से अरब सागर में कराची तरबर क्या को दोहल मचाया जिसे पाकिस्तान कभी बुला नहीं सकता और भारतिय नो सेना के लिए ये गौरवानवित महसूस करने वाला दिन 4 दिसंबर इसलिए रातरी में ये अभिहान 10 बज कर 40 मिनिट पर शुरू हुआ था और करीब रात 11 बस्ते बस्ते 11 बज के 20 मिनिट तक पूरी तरीके से जो भी वहाँ इतिहासी गटना हुई जो नो सेना के इतिहास में एक अमिट छाप छोड़ती है और जिसको अमेरिकी स्पेस एजेंसी ने अंतरिक श्यात्रियों ने उपर से लप्टे इतनी तेज थी कि उसको वहाँ से उन्होंने देखा और यह लप्टे 70 मिनिट तक चलती रही आगे बढ़ते हुए आगे देखते हैं और किस तरीके से जहां आप देख रहे हैं 3 दिसम्बर को पूरी तरीके से युद्ध की घोशना हो चुकी है और भारतिय ठीकानों पर 12 नौसे निकटों प पूरीके सब्सक्राइब टेर रहे चुछ और ये इमर्चाइब भादन कोट श्रीनिगर ऑंतिपोर, अथाल-ए, जोथपूर, अम्बाला अगर्ण पूरके रवीनिस्ट दिस कूंती से एक टूंतिकोर, श्रीनिगर, आवंतिपूर, अवंतिपूर, अच्बाला, एक्षब और इसी तरीके से हम ये देखें कि एड्मिरल नंदा का जो उस समय अड्मिरल नंदा नौसेनिक प्रमुक थे पूरी तरीके से उन्होंने आश्वस्त कर दिया था सैम मानिक्षा के नेतरत में तातकानी प्रधानमंत्री सिमती इंद्रा गांधी को कि पाकिस्तान टैट हैस बिन कमिटेड एज अनप्रूवड एक्रेशन अगेंस अस पूरे जोस और साहज के साथ हमें द्रड़ता से इसका सामना करना हैं और माय अब्जेक्टिव इस तो शर्च पाकिस्तान ships, warships and along with sister services to inflict maximum damage on the enemy war machines no sacrifice should be too much for us let us write a new chapter in the history of our service तो ये message draft है Admiral Nanda के द्वारा और जो लिखा वहकर दिखाया और आज इत्यास के पन्नों में चार दिसंबर को भारत नो सेनी दिवस मना रहा है इसी तरीके से operation की command उस समय commander बी बी यादव को सोपी गई जो पूरी तरीके से तयार थे और पूरी तरीके से तयारी जो रूस से करके आये थे और 58 लों का दल पूरी तरीके से जो रूसी भासा को जानता था और पूरी तरीके से जो ओसो बोट्स जिने किलर बोट्स कहा जाता था एक किलर स्कॉर्डन था के 25 उसके तहत साथ बोटे जो घातक मिसाइल बोट कहें जिसे किलर स्कॉर्डन के नाम से जाना जाता है वो पूरी तरीके से तयार थी और रात के समय ओप्रेशन ट्राइडन को पूरा करने के लिए समय निकाला गया कारण था कि रात के समय पाकिस्तानी हवाई जहाज अपने शमता के साथ प्रहार नहीं कर सकते थे तो किस तरीके से रणनीती बनी नज़डालते हैं सबसे पहले रो के पास करांची हारबर की पूरी तस्वीर थी पहले भी आपको बता प्यार कर रखी थी अक्टूबर 1971 की वार रूम नई दिल लिकी रक्षा मंत्राले में मंत्री जग जीवन राम रोप्रमुक आरन काव एड्मिरन नंदा बैठक कर रहे थे करांची हारबर से चप्पे चप्पे पर वाकिफ एड्मिरन नंदा चिन्ति थे उन्होंने बता कि नोसेना ने एक नया सर्विलान सिस्टम लगा दिया है यह कितना ताकतवर है यह जानना बहुत जरूरी है तो इसके लिए काव ने अपने आदमियों के साथ काम पे लग गए और मुंबई में एक बहत खास आदमी से उन्होंने संपर्क किया वह थे एक डॉक्टर जो कि कस् जम में उनका कुछ लेना देना था जहाज उनका फस गया था और कही केस उन पर चल रहा था और उनका पराबर करांची आना जाना लगा रहता था डॉक्टर क्वास जी के संपर्क में वैयाए और इस जंजर से निकालने का उड़े वादा दिया और वह बात क्या थी कि दो रहा विक्तियों को उनको साथ लेकर करांची हारबर जाना था जहां वह उस समय के खोफिया कैमरों की साथ लैस और उन्होंने पूरी तरीके से बारिके से करांची पोट की एक-एक इलाके की तस्वीरों को जो सर्विलेंस सिस्टम नया लगाया था उसकी जानगरी एड्मि पूरी जानकारी थी उसके बावजूत जो अमेरिकिस सिस्टम था उसकी जानकारी के लिए भी उन्होंने पूरी तरती और बारीकी से उसको जाना तो इसी के साथ रोजेंट राव और मुर्ती संकरनायर के सायक थे और रो मुर्ती ने वो फोटोएं देखी और उन्हें डक्टर के साथ जाकर कराची बंदरका का हर एंगल से फोटो लिए और जो तस्वीरें सामने आई तो कराची बंदरका का हर पहलू भारती अनुसाना के सामने था और इसे ध्यान में रखकर ही चार दिसंबर को भारत में हमले की रणनिती तयार की और आप ये मानिएगा किस तरीके से रणनिती में आप ही देखेंगे पूरे जहाज और ये जो ओसो वोट्स हैं किलर बोट्स जिने कहा जाता था उनका पूरी तरीके से जो 25 MVS आप ये देख रहे हैं ये किलर स्कॉर्डन था किलर स्कॉर्डन के नाम से भी जाना जाता है और चार दिसंबर को किलर डे के नाम से भी जाना जाता है ये किलर सकवाडन में पूरी तरीके से ये देखे ये task force है इसकी task force में आयन campaigns above killer boat निपत, विनास, वीर, निघः निघः का नाम याद रखिएगा निघः सबसे पहले जिसने पाकिस्तान जो खेबर था खेवर को गहत लगा कर खत्म कर दिया था निघथ, निघथ के बाद वीर और फिर निपत किस तरीके से पूरी तरीके से इन पाँच किलर बोटों ने गहतक मिसाइलों से लैस जो स्टिंक मिसाइले इन पे लोडेट थी ये पूरे का पूरा लबाजमा तैयारी करके ये सोवेत रूस से आ रहे थे अब आपको जानकारी दे रहा हूं किस तरीके से सोवेत रूस से ये लेकर आये थे और सोवेत रूस को जो ये हमला हुआ इसकी कोई जानकारी नहीं थे विस्वास नहीं कर सकता था कि उन्हीं की बोटों को इन्होंने इस्तेमाल किया है तो बिल्कुल हैरान था अपनी ही बोटों की कामयाब्वे पर रूस कराची हमले में रूसी बोट के प्रियोग की सूचना जैसे ही सोवित नू से ना एड्मिरल उस समय गौसकाव थे को लगी वे हैरान हुए सोवित नू से ना ऑपरेशन गूप को मिल रही उपगरे की तस्विरों को देखकर वे अपनी आखों पर यकीन नहीं कर पा रहे थे यूद के खतम होने के बाद चार अप्रेल 1972 को एड्मिरल गौसकाव जब भारत आये तो उन्होंने कहा कि उन जाबाशू स वे मिलना चाहते हैं उन्होंने मिसाइल पोर्टों से करांची जला दिया उस समया इनस विकरांथ पर भोच चल रहा था पोर्ट कमांडर ये तक वर्दी में थे और सोवित एड्मिरल को बताया गया कि उनके पास भोच में सामिल होने के लिए उचित पोसाक नहीं है और यक वह उन्हों सभी पोर्ट कमांडरों से मुकातिफ होते हैं और उन्हें बधाईयां देते हैं किस तरीके से इस घटना को हम देखते हैं कैसे हुआ था उस पे नज़र डालते हैं और और इसी के साथ तीनों बोटों ने कैसे तबाही की उस पे आगे चलते हैं तो रातरी के 10 बज़ कर 40 मिनिट और इस तरीके से आइनस निगट ने खेबर पर पहली मिसाइल दागी और कराची से 45 मील पहले खेबर डूब गया यह वही जगह है जहां 1965 में द्वार का नोसेनिक अड़े पर हमला किया गया था और इसके कमांडर का नाम गजनी था और यह वह बदला भी पूरा होता है साथ की साथ एक गौरवानवित महसूस करता है नोसेनि और करीब 11 बज़े निपात ने अमेरिका से हत्यार ला रहे प इसे मिसाइल पोर्ट वीर ने 11 बच के 20 मिनिट पर दूसरे पाकिस्तानी पोर्ट PNS मुहाफिज को पोर्ट का निसाना बनाया और पूरी तरीके से वो इसको पता नहीं लगा पाए कारण था कि जो बाचित कर रहे थे वो सभी रूसी भासाओं में बात कर रहे थे और वो सम 20 मिल दूर कराणची से उन्होंने टार्गेट को हिट किया और मिसाइल चलते ही और जो मिसाइल का निसाना वो बिलकुल सटीक और 70 मिनिट तक आग के लपटों से घिरा हुआ कराणची पोर्ट और वह पोर्ट 19 मिल दक्षिन में जाकर डूबा ये है PNS खेबर तबहा ही थी तबहा ही बिलकुल पाकिस्तानी एर फोर्स बिलकुल नहीं समझ पा रहा था उसे करना गया था पूरी तरीके से जो आर्थिक उसकी राजधानी कराणची थी पूरी तरीके से दुनिया से काट डाला गया और फिर PNS मौहाफिज और फिर अमेरिका जो हत्यालार चैलेंजर क टार्गेट बनाया गया और यह कहानी आगे चलते हुए हम आपको बताते हैं कि उस समय जो प्रमुक एड्मिलर नंदा सुंदारी लाल मत्रादास नंदा के नेतर में ओपरेशन ट्राइडल पूरी तरीके से सक्सेस्फुल उनकी स्टोरी चलती है और वो पूरा तरीके से ल क्योंकि एड्मिलर नंदा जो ओपरेशन ट्राइडन का नेतरत कर रहे थे और पूरा प्लान उन्होंने ही बनाया था नंदा का जनम मनोरा आइलेंड करांची में हुआ था नो सैना में नोकरी के सुरुआत यहीं से हुई थी यही वज़े थी कि वह इसके चप्पे चप्प से एड्मिलर नंदा भली बाती वाकिव थे उन्होंने यह योजना बाई बनाई और उसे पूरा करने के जिम्यदारी 25 वी स्क्वाडन जिसे किलर स्क्वाडन कहते हैं कि कमांडर बबरुभान यादव को दी जो बबरुभान यादव से भी आपको रूबरू करवाएंगे जिने महावीर चक्र से नवाजा गया दूसरा सबसे बड़ा गैलेंटरी अवाड इसी के साथ केपी कमांडर गेपी गोपाल राव को भी महावीर चक्र मिला जियो संबरीन को कंट्रोल कर रहे थे इस्टन साइड में उनका भी लाजबाब कारनामा था और इसी तरीके से कमा ऐसे में दो पटाईया क्लास फिगेट किल्टन और कलचाल टो कर के ले जा रहे थे क्योंकि वो छोटी थे पता ना लगने के लिए उनने साथ टो कर के ले गया और इसके प्रेक्टिस पहले ही की जा जुकी थी जब क्रेन ना उपलब्ध होने के कारण कॉलकाता से इन पोट इसी तकनीक कावपियोक इस युद्ध में किया गया कि पाकिस्तान पूरी तरीके से जो सर्विलेंस से लैस था उसे रत्ती भर भी इसकी ख़बर नहीं मिली कि क्या हो गया और पूरी तरीके से कराण्यी एक किनारा पाकिस्तान जोकी पच्छम पूरी भाग और पूरी भाग को जोड़े रख सकता था, वहां से गाजी को रवाना कर दिया गया और गाजी जो विक्रांत आइनेस विक्रांत के पीछे था, वह भी चलते हुए 8 दिसम्बर को तबाह हो गया। तातकाली उस समय धाका पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था और 16 दिसंबर के बाद एक नए देश जो की बंगलादेश की रूप में जाना गया। आप ये देख सकते हैं पूरी तरीके से पच्छमी भाग और पूरी भाग के बीज कनेक्टिविटी किस तरीके से थी और लास्ट में 93,000 सेनिकों के साथ ये जन नियाजी हैं जिनोंने हस्ताक्सर किये इंस्ट्रूमेंट ओफ सरेंडर पे हस्ताक्सर करते हुए और किस तरीके से अटैक किया करांची पे ये एक काबिलेत तारीफ था बिलकुल अनकंडिशनल था और इसी के साथ हम नेविडे को मनाएं और ये हर काम देश के नाम ये है नेविडे की अपनी पहचान और इसी के साथ अब आपको ले चलते हैं कुस खास ज़लकिया जो इस भारतिये नों आपको दिखा रहे हैं ये जो खास बात 4 दिसंबर 1971 और 5 दिसंबर के बीच की जहां आप देखेंगे किस तरीके से ये प्रमुक जलकिया है एक हिस्टोरिकर नेवल हिस्ट्री थी जहां ओपरेशन लॉंच कहां कराची के खिलाफ लॉंच किया गया था आप पूरी तरीके से देख सकते हैं और किस तरीके से कुल मि विटेजे एजे नेवी डे के नाम से जाना जाता है आप ये देख रहे हैं किस तरीके से उन्होंने पूरा प्लान बना एट नाइट दा पाकिस्टान डिड नॉट है एक काफ्ट देट कुड कैरी और बॉंबिंग एट नाइट रात में हमला नहीं कर सकते थे इसलिए हमने जो समय चुना था वो रात का ही चुना था और इसके साथ ऑपरेशन ट्राइडन जो सुरू हुआ उसके मुखातिफ हुए आप लोगों से और ऑपरेशन ट्राइडन की अपनी ही पहचान है नोसेन के तिहास में ये कराजी पोट का हाल जो तस्वीरे अमेरिकी स्पेस लैब से बेठे अंतरिक श्यात्रियों ने भी देखी और उन्हें विश्वास नहीं हुआ कि ये क्या तस्वीरे हैं कहां से आ रही हैं अमेरिका को विश्वास नहीं हो रहा था और इसी के साथ ये ओसो मिसाइले किस तरीके से तैयार अपने टार्गेट के तरप निघत जो ऑपर रेबर को गिराया और दो मिसाइलों से पूरी तरीके से निष्टे नावूत कर दिया और ट्राइडन का अपना ही महत्वर जो इत्यास और इसी तरीके से ऑपरेशन ट्राइडन इंडियन नेवी डे के लवग से जाना जाता हैं अपनी ही पहचान खास आप ये देखेंगे ये तस्वीरे वहीं से, आप ये देखे बारिकी से, पूरी रणनीती को आप ये ध्यान देंगे, पूरी रणनीती किस तरीके से, ये देखे, PNS मुखाफिज, जो आइनेस वीर के टारगेट से खतम हुआ, किलर मिसाइलों से, जो स्ट्रिंक मिसाइले थी, PNS खेबर, दो मिसा पांच का अपना ही लाजबाब कार्णामा देखने को मिला, और इसी तरीके से, मुखाजिप को तो अपना संदेश भीजने से, पहले ही आइनेस वीर ने मार गिराया, और उसी तरीके से, MV वीनस सेलेंजर, जो पाकिस्तानी से समान लेकर आ रहा था, उसको आइनेस निपत नो डुबा दिया, और इसी के साथ धीरे धिरागे बढ़ते हुए, ये आइनेस किल्थन का, जहां से उसने पूरी तरीके से, पाकिस्तान के आंतरिक जो तेल डिपो था, जिसकी आग की लपते सतर मिनिट तक लगी रही, और जो उननीस मिल डूब में मुहाफचिप डूब गया था, तो ये सबी तस्वीरे वहीं से, जो कि एक इतिहास के पन्नों पर नोसे निका अपना ही एक खास है, ये फर्स्ट विक्टम है, पाक नेवी का डिश्ट्रोइट पी एनेस खेबर की तस्वीरे आप देख रहे हैं, और उपर फर्स ट्राइक में जो स्टिंक मिसाइ किस तरह से पे एनेस खेबर को तभा किया, और ये ओफेंसिव और ये वाकई में भारतिय नोसेना का कमाल था, जो कि आजाती के बाद भारतिय नोसेना पर 1971 में उन्होंने जो कारनामा कर डगाया, वो काबिले तारीफ रहा, और इसलिए हम इस्टॉरिकल डे नेवल विक्ट वीडियो को लास तक देख लिए धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मात्रम, आपके कमेंट हमारे लिए सर्वोपिये हैं, इसी तरीके से कुछ और रोचक जलकिया, सेना, गौर्मान भी किस तरीके से हमारे देश को कर रही है, फिर आपसे मुखातिफ होंगे, तब कर लिए नम भी को इंगने विए नमसकार, जो तक जいきます, इडरले किस तरीके सिंगरे मेंड़ाद, मेनमान प्सलिए आपसे मुखाह, डिए ने उे समार को भी करेंड़े, नमसAREू फिर प्सलिए से थी तिर्भियों, तो बात दो अज़िए इयाले। प्स defender, नमस चार, ज्र्भियार,